Hello and welcome to online Adda for study one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा और अन्य भर्ती को लेकर जो भी अपडेट है सबसे पहले दोस्तों आप सभी को सुबह के वीडियो प्रोवाइड कर दी जाती है, जिससे कि आप सभी के सारे के सारे डाउट जो है क्लियर हो जाते हैं। तो आज दोस्तों मैं आप सभी के सामने काफ़ी ज़्यादा अपडेट लेकर के आया हूँ। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि एक नवंबर के बाद से लगभग आप सभी को सारी की सारी अपडेट ही देखने के लिए मिल रही होंगी। तो वन बाई वन हम चीज़ों पर बात करने वाले हैं। बारह हज़ार चार सौ साठ के ऑर्डर, टी ई टी सत्रह के ऑर्डर पर बात करेंगे। साथ में उनहत्तर हज़ार की सुनवाई से पहले ऑर्डर रिजर्व होने के अनुमान लगने शुरू हो चुके हैं। लेकिन मैं कहना चाहूँगा दोस्तों थोड़ा पेशेंस रखें, थोड़ा अभी जब चीज़ों को समझिए जो मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ में अड़सठ हज़ार पाँच सौ की बाईस हज़ार सीटों की सुनवाई की कोशिश जारी हो चुकी है और दोस्तों पिछली सुनवाई का ऑर्डर भी आ चुका है, जो कि मैंने आप सभी को बता दिया था। ऑर्डर के अंदर ऐसा कुछ खास भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी को दिखा दूंगा। साथ में एलटी गेट के द्वितीय चरण के रिजल्ट का सत्यापन दोस्तों कब कार्यक्रम जारी होने वाला है, इस पर भी हम बात करने वाले हैं। और एलटी गेट के बाकी विषयों के परिणाम पर भी दोस्तों हम बात करेंगे, क्योंकि आप सभी को पता है जिनका परिणाम आ गया है वो तो दोस्तों खुश हैं, लेकिन जिनका परिणाम नहीं आया कहीं ना कहीं वो अभी परेशानी है। ऐसा ही TGT-PGT के अंदर हुआ है। तो दोनों मैटर पर हम बात करने वाले हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। साथ में आप सभी को बता देना चाहता हूँ दोस्तों, कट ऑफ पर महासर्वे जो किया गया था उसके अंदर जितने भी आप सभी के सवाल जवाब थे वो मैंने दोस्तों कल रात के वीडियो के अंदर आपके साथ क्लियर कर दिए हैं, जिससे कि आप सभी को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब हम बात करते हैं दोस्तों आज के सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंटों को लेकर। तो पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, कल शाम को जब मैंने वो वीडियो डाला तो उसके नीचे लगभग बहुत सारे कमेंट मुझे देखने के लिए मिले। दो तरीके के कमेंट थे। पहला कमेंट जो थे बारह हज़ार चार सौ साठ के ऑर्डर को लेकर कि सर कब आने वाला है। दूसरा जो दोस्तों था वो ये था कि उनहत्तर हज़ार का सर ऑर्डर कब से रिजर्व होगा, क्योंकि सोशल मीडिया के ऊपर जो अनुमान है वो लगने शुरू हो गए। लेकिन दोस्तों आप सभी को मैं बताना चाहूँगा, पहले बात कर ले थोड़ा थोड़ा क्लियर कर दूँ बारह हज़ार चार सौ साठ और टी ई टी सत्रह के ऑर्डर को लेकर, जिससे कि आपका डाउट जो है क्लियर हो जाएगा। किसी भी केस के ऑर्डर को दोस्तों लगभग नब्बे दिनों तक रिजर्व रखा जाता है। कभी-कभी विशेष स्थिति के अंदर मोर देन नब्बे दिन भी हो जाते हैं, मतलब इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन एक बात फिर भी मैं आप सभी को कहना चाहूँगा, जब हम बात करते हैं भाई नाइन्टी डेज़ हो चुके हैं, तो जब से ऑर्डर रिजर्व होता है तब से हम गिनती करना शुरू कर देते हैं और सर कहते हैं सर अब तो तीन महीने हो चुके हैं लेकिन अभी तक ऑर्डर नहीं आया है। तो एक बात को आप समझ लीजिए, जो दोस्तों जब तक मैंने इस पर अध्ययन किया, जो भी चीज़ों को समझा, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें क्या होता है, आपको वर्किंग डे गिनने होते हैं, जिसमें आप सैटरडे संडे जो है नहीं गिन सकते हैं। जिस दिन कोर्ट हॉलीडे होता है आप उसको बीच में नहीं लाते हैं। तो जैसा कि आप सभी पता ही होगा, जब आप दोस्तों कहीं बैंक में भी जाते हो या कहीं पे भी ऐसी चीज़ें जगह पर जाते हैं जहाँ पर दोस्तों आप कुछ ऐसा काम करते हैं, वहाँ पे बोला जाता है कि सेवन वर्किंग डेज़ में आपका काम हो जाएगा। तो सेवन वर्किंग डेज़ दोस्तों ऐसे ही नाइन्टी जो डेज़ होते हैं वो वर्किंग डे में दोस्तों आप सभी को काउंट करने होते हैं। इस वजह से अभी तक दोस्तों बारह हज़ार चार सौ साठ का ऑर्डर नहीं आया है। पहली चीज़ मैं आप सभी को जो नब्बे दिन को लेकर सवाल था वो मैंने आपका क्लियर कर दिया है। दूसरा सवाल आप सभी का आ रहा है कि अब टी ई टी सत्रह और बारह हज़ार चार साठ का ऑर्डर आएगा कब, ये दोस्तों कोई क्लियर हो जाए। देखो क्या होता है कि ऑर्डर रिजर्व होना सबसे बड़ी चीज़ जज साहब के हाथ में होता है, लेकिन जब ऑर्डर दोस्तों पूरा क्लियर होने कब पब्लिश करेंगे वो जज साहब को भी नहीं पता, क्योंकि बहुत सारे ऑर्डर उन्होंने लिखने होते हैं। जब सारे के सारे ऑर्डर लिख जाते हैं दोस्तों वन बाई वन पब्लिश करने शुरू कर देते हैं। तो इसको लेकर कोई दोस्तों अनुमानित डेट नहीं हो सकती है, ना ही किसी जगह पर दोस्तों क्लियर होगा। जब दोस्तों ऐसे ऑर्डर आते हैं तो कॉजिस्ट के अंदर पहले से मेंशन कर दिए जाते हैं। जब भी कॉजिस्ट में दोस्तों आपका ऑर्डर आ जाएगा, आपके जो मेंशन होगा उस दिन आपका ऑर्डर पब्लिश कर दिया जाएगा। उससे पहले किसी भी सोर्स के थ्रू दोस्तों ये नहीं बताया जा सकता कि कब ऑर्डर आने वाला है। ऐसा कि आपने देखा होगा उनहत्तर हज़ार के अंदर सिंगल बेंच में भी ऐसा ही हुआ था। पैंतालीस दिन तक रोज़ दोस्तों अनुमान लगे थे कि आज ऑर्डर आएगा, परसों ऑर्डर आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। मैंने आपको बताया था कॉजिस्ट के अंदर जिस दिन मेंशन होगा उस दिन आपका ऑर्डर आ जाएगा। उससे पहले दोस्तों कोई भी अनुमान लगाना बिल्कुल गलत होगा। तो बारह हज़ार चार सौ सात और टी टी सत्तर को लेकर मैंने आपको बता दिया है कि भाई ऑर्डर रिजर्व हो गया, लेकिन कब आएगा इसको लेकर कोई तारीख निश्चित नहीं है जो मैं आप सभी को बता पाऊँ, लेकिन बस इंतजार कर सकते हैं दोस्तों, जल्दी आने की संभावना है बारह हज़ार चार सौ साठ की, लेकिन टी टी सत्तर में अभी समय लगेगा, तो थोड़ा पेशेंस रखिए। दूसरी चीज़ उनहत्तर हज़ार को लेकर बात कर लेता हूँ। कल कुछ छात्र पूछे थे सर ऑर्डर रिजर्व होने की तारीख कब तक है। देखो पिछली सुनवाई के अंदर जब मैं सुनवाई का सवाल लेकर के आया था, वहाँ पर मैंने बिल्कुल स्पष्ट बोला था कि भाई अब इसका ऑर्डर रिजर्व होने की कोई संभावना की तारीख हम नहीं बता सकते। क्यों नहीं बता सकते? आप लोग पूछते हैं, हम उस बात को लेकर क्लियर कर लेते हैं कि भाई छः से लेकर पंद्रह दिन में आठ दिन मिल जाएंगे, इसमें इतनी सुनवाई होगी और ये ऑर्डर हो जाएगा रिजर्व। लेकिन अक्सर होता क्या है दोस्तों आप सभी के सामने कि हम जो दिन गिनते हैं उसमें क्या होता है कि भाई छः तारीख को सुनवाई के बाद डेट ही अगली पंद्रह तारीख को लग जाती है, तो सारी की सारी दोस्तों जो संभावना ध्वस्त हो जाती है, क्योंकि आप सभी को पता है उनहत्तर हज़ार है जो किसी में नहीं होता वो दोस्तों उनहत्तर हज़ार के अंदर पॉसिबल हो जाता है। कई चीज़ें इसके अंदर आप सभी को देखने के लिए मिली हैं, तो इंतजार रखिए दोस्तों, अभी परेशान मत होइए, सुनवाई का डेट आने दीजिए, डेट के बाद जो अगली डेट लगती है फिर दोस्तों क्लियर होगा, क्योंकि छः तारीख के बाद अगर लगातार सुनवाई होती है सात आठ नौ तो दोस्तों ऑर्डर रिजर्व होने की हम तिथि आपको बता सकते हैं कि भाई तब तक ऑर्डर रिजर्व हो जाएगा। लेकिन उससे पहले अभी सुनवाई तो हुई नहीं, अभी कॉजिस्ट भी जारी नहीं हुई है, उससे पहले अगर सोशल मीडिया पर चीज़ें आ रही है कि भाई इतनी तारीख तक ऑर्डर रिजर्व हो जाएगा तो कहना मुश्किल है, क्योंकि आप सभी को पता है कि जी न्यूज़ के थ्रू बताया गया था कि दशहरे पे ऑर्डर रिजर्व होगा, लेकिन नहीं हुआ, जो कि दोस्तों आप सभी के सामने, क्योंकि आप सभी को पता है डबल बेंच के अंदर बहुत सारे ऐसे केसेस हैं, लेकिन उनहत्तर हज़ार एडिशनल के अंदर होकर भी लगातार सुनवाई नहीं हो पा रही है। तो पेशेंस रखिए, पहले छः तारीख को दोस्तों सुनवाई होने दीजिए, उसके बाद अगली डेट कब लगती है ये देखना सबसे मेन होगा, क्योंकि जिस दिन डेट लगेगी उस दिन के हिसाब से दोस्तों आप चीज़ें समझ जाएंगे कि ऑर्डर कब तक रिजर्व होगा। तो फिलहाल दोस्तों बस मैं यही कहूँगा कि अभी धैर्य रखें, ऑर्डर रिजर्व होने की परेशानी ना दिखाएं, क्योंकि अभी एक पक्ष की बहस हुई है, दूसरी पक्ष की बहस होनी बाकी है, जिसमें पाँच से छः वकील दोस्तों उनके भी हैं, वो भी बहस करेंगे और उसके बाद ऑर्डर रिजर्व होगा। लेकिन बात करते हैं दोस्तों अब यूपी टीईटी और अड़सठ हज़ार पाँच सौ।
दोनों ही काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप सभी को बताया कि अड़सठ या पाँच सौ की दोस्तों बाईस हज़ार सीटों की सुनवाई होनी बाकी है, जिसमें दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं ऑर्डर आ चुका है पिछली सुनवाई का, अगली सुनवाई की कॉजिस्ट आ चुकी है। यूपी टीईटी 2019 की आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। गलतियां बिल्कुल ना करें दोस्तों, इस बार आपको मौका नहीं मिलने वाला है किसी भी तरीके का। तो पहले दोस्तों आप सभी को दिखा देते हैं, यहाँ पे दोस्तों आप सब आप सभी के सामने अवेलेबल है कोड नंबर 20 का दोस्तों आप सभी का देख सकते हैं। सर्विस सिंगल चल रही है छः हज़ार दो हज़ार उन्नीस। इस पर भी लोगों का कहना है कि जल्दी इसका ऑर्डर रिजर्व हो जाएगा। ऑर्डर रिजर्व होने के बाद कब पब्लिश होगा कोई पता नहीं होता, क्योंकि समय दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लग जाता है। तो इसके अंदर दोस्तों जो है अभी मैं आप सभी को बताऊँ सी सेठ जी की दोस्तों जो आर्गूमेंट है वो कंप्लीट हो गए हैं। अब दोस्तों डॉक्टर एल पी मिश्रा जी बहस करने वाले हैं अगली डेट के ऊपर, और उसके बाद दोस्तों जो इसका ऑर्डर रिजर्व होने की शायद संभावना बनेगी। लेकिन अभी एक से दो या तीन सुनवाई हो सकती है, क्योंकि अभी दोस्तों इसका पूरा डाटा बाहर निकल करके नहीं आ पाया कि क्या क्या कितनी कितनी बहस इसके अंदर चल रही है। हालांकि दोस्तों आप सभी को पता है सरकार की तरफ से इस पर काउंटर आ चुका है। अब बात कर ले दोस्तों इसकी कॉजेस को लेकर। जैसा कि मैंने आप सभी को कल के वीडियो के अंदर बताया था कि कट ऑफ मुद्दे से पहले दोस्तों अड़सठ या पाँच सौ की सुनवाई होनी है। तो कट ऑफ की सुनवाई दोस्तों आप सभी को पता है कि छः तारीख को होने वाली है, छः नवंबर को। लेकिन अड़सठ या पाँच सौ की जो सुनवाई है दोस्तों पाँच नवंबर को होगी। आप सभी के सामने कॉजिस्ट है, डेली कॉजिस्ट के अंदर बत्तीसवें नंबर पर दोस्तों एक केस लगा हुआ है। जैसे ही एडिशनल की कॉजिस्ट भी आएगी उसमें दोस्तों कहीं ना कहीं कट ऑफ मुद्दा भी छः तारीख को आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। तो अड़सठ या पाँच सौ की अगली सुनवाई पाँच नवंबर को होने वाली है और उम्मीद है दोस्तों जल्दी से जल्दी ये मामला भी निस्तारित होगा, जल्दी ऑर्डर रिजर्व हो, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा केसेस लगे हुए हैं, छात्र काफ़ी केसेसों को लेकर परेशान भी हैं। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों यूपी टीईटी को लेकर दो मिनट, फिर उसके बाद काफ़ी बातें करेंगे एलटी ग्रेड को लेकर जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होंगी। तो टीईटी 2019 के लिए दोस्तों आवेदन प्रक्रिया आज से शुरू हो जाएगी। दोपहर 12 बजे से दोस्तों आप सभी के सामने सारा का सारा लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट भी आप सभी के सामने है, लेकिन जैसे ही दोस्तों ये लिंक जो है एक्टिव होगा उससे पहले ही दोस्तों मैं आप सभी को अपना लिंक आप सभी को प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे कि आप बड़ी आसानी से जाकर के दोस्तों आप वेबसाइट पर जा सकते हैं। इस बार दावे तो किए जाएंगे टीईटी की वेबसाइट आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बड़ी आसानी से आप आवेदन कर पाएंगे। लेकिन अगर ऐसा हो पाए तो काफ़ी अच्छा रहेगा। साथ में दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कि बाईस दिसंबर को प्रस्तावित दोनों स्तर की शिक्षक पात्रता परीक्षा कराई जाएंगी, फर्स्ट पाली और सेकंड पाली के अंदर। तो इसके लेकर दोस्तों आगे की जो भी अपडेट होगी मैं आप सभी को एक फॉर्म भर के दिखाऊंगा, इसमें हम बात कर लेंगे। फिलहाल इसमें कुछ ऐसा नहीं है, लेकिन मैं आप सभी को एक और चीज़ दिखाने वाला हूँ जो कि दोस्तों एलटी गेट को लेकर काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ में दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है कि दोपहर के च-, चार बजे के आसपास दोस्तों आप सभी का जो लिंक है वो एक्टिव किया जाएगा। मैंने दोस्तों आपको बारह बजे बोला, लेकिन दोपहर को चार बजे लिखा है, तो लगभग छः भी बज सकते हैं। आप सभी को पता है पीएनपी का काम है। लेकिन अब बात कर लेते हैं एलटी गेट को लेकर। तो जिनका रिजल्ट आ चुका है उनके सत्यापन को लेकर बाद में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों जिनका रिजल्ट नहीं आया वो काफ़ी ज़्यादा परेशान दिखाई देते हैं। तो दोस्तों बताया जाए कि शनिवार के आसपास, मतलब कल दोस्तों आप सभी का किसी एक सब्जेक्ट का रिजल्ट आ सकता है, लेकिन उम्मीद नहीं है, क्योंकि आप सभी को पता है कि हर बार ऐसी उम्मीद लगाई गई थी, लेकिन दिवाली से पहले भी उम्मीदें थी, दो दिन का समय था।
आयोग ने किसी भी विषय का रिजल्ट जारी नहीं किया था। अभी दो दोस्तों अटके हुए हैं, आप सभी को बताएं। और हिंदी और सामाजिक में दोस्तों सबकी निगाहें टिकी हुई हैं, क्योंकि उसके अंदर देखना दिलचस्प होगा कितने ज़्यादा छात्र दोस्तों उसमें पास होते हैं, क्योंकि उसी के अंदर धांधली की बात बताई जा रही थी पेपर लीक को लेकर। यहाँ पे लिखा है एलटी शिक्षक भर्ती उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पंद्रह में से ग्यारह विषयों का रिजल्ट जारी कर चुका है। चार विषयों का रिजल्ट आना अभी बाकी है। इनमें अंग्रेजी, जीव विज्ञान, हिंदी, सामाजिक विज्ञान विषय शामिल हैं। इन चारों विषयों को खासतौर पर दोस्तों हिंदी और सामाजिक का सबको ज़्यादा इंतजार रहेगा कि क्या है दोस्तों इसकी जो तस्वीरें निकल कर के आने वाली है, क्योंकि काफ़ी हंगामा तो मचा था पेपर लीक को लेकर, लेकिन बाद में दोस्तों जो पद खाली जा रहे हैं वो काफ़ी बड़ी समस्या लेकर के आ रही है। कहीं ना कहीं सबसे बड़ी समस्या उनके लिए है जो कह रहे थे कि पेपर लीक हुआ है। तो दोस्तों ये तो यार दोस्तों फिलहाल आने का जो आप सभी का चांस है कि लगभग पहले जो परिणाम आएंगे वो इंग्लिश और बायोलॉजी के आएंगे, उसके बाद लगभग पंद्रह दिन आप सभी को इंतज़ार करना पड़ेगा अभी से जो हिंदी और सामाजिक को लेकर है, क्योंकि आप सभी को इसमें थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ेगा। उधर TGT-PGT के अंदर भी दोस्तों हिंदी का रिजल्ट अटका हुआ है, कला का रिजल्ट भी अटका हुआ है, उसको भी लगभग दस से पंद्रह दिन आप सभी को इंतजार करना पड़ेगा। फिलहाल हम बात कर ले दोस्तों इनके सत्यापन के कार्यक्रम को लेकर, जिनका रिजल्ट आ चुका है उसको लेकर ही बात करते हैं। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ, अब द्वितीय चरण के रिजल्ट का दोस्तों सत्यापन कराने की तैयारियां लगभग शुरू हो चुकी है। एलटी परीक्षा दो हज़ार अठारह, एलटी शिक्षक भर्ती दो हज़ार अठारह के दूसरे चरण में सफल अभ्यर्थियों के शैक्षिक दस्तावेज को सत्यापन का कार्यक्रम जल्द घोषित होगा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने उसके मद्देनजर तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। अगले सप्ताह अगले सप्ताह सत्यापन का नया कार्यक्रम घोषित कर दिया जाएगा। मतलब आने वाले हफ्ते के अंदर आप सभी के सामने दोस्तों अगला कार्यक्रम भी देखने के लिए मिल जाएगा। मौजूदा समय में आयोग से पहले घोषित रिजल्ट से सफल अभ्यर्थियों के शैक्षिक दस्तावेजों का सत्यापन करा रहा है और एलटी के शिक्षक भर्ती परीक्षा दो हज़ार अठारह पेपर लीक प्रकरण महीने तक फंसी है। इससे प्रथम चरण के पंद्रह विषयों का सिर्फ संगीत, उर्दू, संस्कृत और शारीरिक शिक्षा, कृषि, वाणिज्य का रिजल्ट यहाँ पे घोषित किया गया था। तो फिलहाल दोस्तों आप सभी को पता है कि एसटीएफ की जांच के चलते बाकी विषयों का रिजल्ट रोक दिया गया था। अभी दोस्तों काफ़ी विषयों का रिजल्ट आ चुका है, लगभग चार विषय रह गए हैं। तो जल्दी दोस्तों अगले हफ्ते आप सभी के सामने सारा का सारा कार्यक्रम रिलीज कर दिया जाएगा। सो गाइस फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata, bye bye and thank you, thank you for watching this video.